Hello dear students, welcome back to my channel Ajeet study centre. तो आज के इस वीडियो में हम लोग आयत और वर्ग से बनने वाले सभी सूत्रों को सीखेंगे। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। सबसे पहले हम देखेंगे आयत में। तो आयत का जो इंग्लिश होता है वो होता है rectangle. rectangle मीन्स आयत होता है। तो देखिए ये जो है वो आयत का एक चित्र है। ए बी सी डी जो है वो क्या है, आयत का एक चित्र है। ए बी सी डी एक आयत है और इसका जो ए जो ए बी जो भुजा है उसका लंबाई एल दिया गया है और बी सी जो है वो इसका चौड़ाई है, जिसे हम लोग बी से डिनोट किए हैं। और ये जो बी डी है वो इसका डायगोनल है। डायगोनल, डायगोनल का मतलब होता है विकर्ण। तो ये बी डी जो है वो विकर्ण है। अब यहाँ पर देखिए आयत का थोड़ा प्रॉपर्टीज को हम समझ लेते हैं। देखिए ये जो ए बी है वो डी सी के बराबर है, यानी कि आयत का जो लंबाई होता है वो ये जो लंबाई है वो इस लंबाई के बराबर है और ये जो चौड़ाई है बी सी वो ए डी के बराबर है। ऐसा इसलिए है क्योंकि आयत की जो आमने सामने की जो भुजा होती है वो बराबर होती है, यानी कि लंबाई जो है वो लंबाई के बराबर और चौड़ाई जो है वो चौड़ाई के बराबर। और आयत में क्या होता है कि प्रत्येक कोण जो होते हैं वो समकोण होते हैं, यानी कि यहाँ पर 90 डिग्री का बनता है, यहाँ 90, यहाँ 90 और यहाँ पर 90 डिग्री का कोण बनता है। तो इस तरह से अगर हम आयत में चारों कोणों को हम जोड़ें तो ये हो जाएगा 360 डिग्री, यानी कि कह सकते हैं कि आयत के चारों कोणों का योगफल 360 डिग्री का होता है। अब यहाँ पर समझिए आयत का क्षेत्रफल। आयत का क्षेत्रफल का फॉर्मूला हो जाएगा लंबाई गुना चौड़ाई, यानी कि ये जो लंबाई है इस लंबाई का इस चौड़ाई से गुणा कर देना है, तो ये निकल जाएगा आयत का क्षेत्रफल। आगे हम देखते हैं आयत का परिमाप। आयत का परिमाप का सूत्र होता है टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई। तो यहाँ पर देखिए लंबाई यहाँ एल है और यहाँ पर भी लंबाई एल है, तो इसको हम लोग जोड़ेंगे और ये जो चौड़ाई है यहाँ बी, वही यहाँ पर बी है। यानी कि परिमाप में क्या होता है कि ये जो बाउंड्री लाइन है उसको जोड़ना होता है, यानी कि एल यहाँ पर देखिए एल है तो यहाँ पर भी एल है, यहाँ बी है तो यहाँ पर भी बी है, यानी कि हम इसको जोड़ेंगे L plus B plus L plus B, यानी कि two L plus two B हो जाएगा। तो हम लोग क्या करेंगे कि दो जो है वो कॉमन निकाल देंगे। तो यहाँ पर एल फॉर लंबाई यानी कि लेंथ और बी फॉर ब्रेड्थ यानी कि चौड़ाई, तो इसका सूत्र बन जाएगा टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई। इसको आप लोग लिख सकते हो two into L plus B.
थर्ड नंबर सूत्र है आयत का विकर्ण। आयत का जो ये विकर्ण है उसका फॉर्मूला होता है अंडर रूट लंबाई का square प्लस चौड़ाई का square. यानी कि ये जो बी डी है वो बी डी का अगर लंबाई हमको निकालना है, यानी कि ये जो विकर्ण जो है विकर्ण, आयत का विकर्ण जब निकालना रहेगा तब हम लोग क्या करेंगे कि अंडर रूट लंबाई का square प्लस चौड़ाई का square. अगर यहाँ पर आप अंडर रूट नहीं देना चाहते हैं तब ये क्या हो जाएगा, विकर्ण का square बराबर लंबाई का square प्लस चौड़ाई का square, यानी कि विकर्ण का square कर दीजिए और बराबर में लंबाई का square और चौड़ाई का square करके दोनों को जोड़ देना है। अब हम लोग समझते हैं आयत का लंबाई। आयत का लंबाई का फॉर्मूला हो जाएगा क्षेत्रफल बटा चौड़ाई, यानी कि ये जो देखिए आयत का लंबाई, आयत का लंबाई ये जो है लंबाई निकाल रहे हैं तब हम क्या करेंगे कि ये जो जितना क्षेत्रफल आएगा वो क्षेत्रफल को ऊपर रखेंगे और ये चौड़ाई से भाग दे देंगे। अब हम देखें हैं आयत का चौड़ाई। आयत का चौड़ाई निकालने के लिए क्या करेंगे कि क्षेत्रफल को हम लोग ऊपर रखेंगे और ये जो लंबाई है उससे हम लोग भाग दे देंगे, तो ये हो जाएगा आयत का चौड़ाई बराबर क्षेत्रफल बटा लंबाई। अब हम चलते हैं वर्ग में। देखिए ये जो है वो वर्ग का चित्र है। ए बी सी डी जो है एक वर्ग है और ए सी जो है इसका विकर्ण है। अब यहाँ पर समझिए वर्ग का प्रॉपर्टीज। वर्ग का प्रॉपर्टीज ये है कि वर्ग के चारों जो भुजा होती है वो बराबर होती है। अगर ये पाँच सेंटीमीटर का है तो ये चारों जो भुजाएं हैं वो पाँच पाँच सेंटीमीटर का होगा। अब हम लोग सीखते हैं वर्ग का क्षेत्रफल। वर्ग का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, तो भुजा square, यानी कि भुजा गुने भुजा। जो यहाँ पर वर्ग का भुजा दिया हुआ रहेगा उसको हम लोग दो बार गुणा कर देंगे, तब निकल जाएगा वर्ग का क्षेत्रफल। अब हम लोग देखते हैं वर्ग का परिमाप। वर्ग का परिमाप का फॉर्मूला होता है फोर इंटू भुजा, यानी कि चार गुने भुजा। यहाँ पर देखिए परिमाप का मतलब होता है कि बाउंड्री लाइन को जोड़ देना। तो ये देखिए ए बी सी डी, यानी कि ये इसको चारों भुजा को जब हम जोड़ेंगे तो वर्ग का परिमाप निकल जाएगा। तब हम लोग क्या करेंगे, या तो आप एक एक करके जोड़िए या तो आप एक भुजा को चार से गुना कर दीजिए, क्योंकि चारों भुजा जो है वो बराबर है। तो वर्ग का परिमाप निकल गया चार गुने भुजा। आगे है वर्ग का क्षेत्रफल। वर्ग का क्षेत्रफल का सूत्र होता है विकर्ण का square, विकर्ण का square बटा दो। अगर आप वर्ग का क्षेत्रफल इसके भी निकाल सकते हैं और आप इसके भी निकाल सकते हैं, क्वेश्चन पर डिपेंड करता है कि आपको भुजा दिया गया है कि विकर्ण की लंबाई दिया गया है। अगर आपको भुजा दिया हुआ हो तो आप भुजा square सूत्र से वर्ग का क्षेत्रफल निकालें, और अगर आपको भुजा ना देकर के विकर्ण दिया गया हो तो आप विकर्ण का सूत्र से इसका वर्ग का क्षेत्रफल को निकाल सकते हैं।
अब हम लोग देखते हैं वर्ग का विकर्ण। वर्ग का विकर्ण का फॉर्मूला होता है रूट दो गुने भुजा, रूट दो गुना भुजा वर्ग का विकर्ण का सूत्र होता है। आपको क्वेश्चन में भुजा दिया हुआ रहेगा, भुजा आपको दिया हुआ रहेगा और उसका विकर्ण जब आपको पूछा जाएगा तो आप उसको रूट दो गुणा भुजा कर दोगे तो वर्ग का विकर्ण निकल जाएगा। तो स्टूडेंट्स, I hope कि आपको आयत और वर्ग से बनने वाले सभी फॉर्मूलाज अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को Subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।